Hello friends, welcome back to another video tutorial from KB'S Biology. Today we will discuss about structure and function of brain and spinal cord. तो ये जो वीडियो है, ये वीडियो सीरीज़ में हम देखने वाले हैं कि स्ट्रक्चर एंड function जो है brain का, उसके बारे में हम study करेंगे और spinal cord का। ओके, तो हम ये जो वीडियो है, ये इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इंट्रोडक्टरी वीडियो देखने वाले हैं और जो हमारा brain जो है उसका कवरिंग किस प्रकार होता है, spinal cord का कवरिंग किस प्रकार होता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। ये वीडियो है सिर्फ इंट्रोडक्टरी होने वाले हैं और आगे के वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले brain का स्ट्रक्चर। स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे कि जो human brain है, ओके, brain एंड उसका spinal cord, okay, spinal cord, ये दोनों जो है ये जो मेसोडर्मली एक्टोडर्मली ओरिजिन है, जो एम्ब्रियोलॉजिकली मीन्स एम्ब्रियो जो है, एम्ब्रियो जब डेवलप होता है उस समय पे ये क्या है, ये एक्टोडर्म से तैयार होते हैं। किससे? एक्टोडर्म। ओके, तो यहाँ पे देखो ये एम्ब्रियो इस प्रकार रहता है। एम्ब्रियो में क्या रहता है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म। तो मैंने आपको जो हार्ट का स्ट्रक्चर है और हार्ट है, ह्यूमन हार्ट है, ह्यूमन हार्ट का डेवलपमेंट जो होता है वो मेसोडर्मली ओरिजिन होता है और हमारा brain और spinal cord जो है वो एक्टोडर्मली ओरिजिन होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछने का चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि, कि ये जो बेसिक है एक्टोडर्मली ओरिजिन, ये इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओके, तो उसके बाद जो brain और spinal cord है वो इसको प्रोटेक्टिव कवरिंग रहता है। ओके, उसको एक प्रोटेक्टिव कवरिंग रहता है। उस प्रोटेक्टिव कवरिंग में क्या आता है, उसको थ्री लेयर्स रहते हैं। प्रोटेक्टिव कवरिंग के थ्री लेयर्स रहते हैं, उसको हम कहते हैं meninges. ओके, उसको हम क्या कहते हैं, meninges कहते हैं। तो meninges ये क्या थे, तीन टाइप्स के meninges रहते हैं। पहला वाला जो है dura mater, dura mater, दूसरा वाला जो है arachnoid mater, arachnoid mater, तीसरा वाला जो है वो क्या है, pia mater, तो ये तीन टाइप्स के कवरिंग प्रेजेंस रहता है। तो जो dura mater रहता है, dura mater क्या है, dura mater ये है, ये outer most, outer most thick layer है टिश्यूज की। ओके, ये क्या करते हैं मेनली, ये प्रोटेक्टिव फंक्शन करता है। ओके, ये क्या करता है, प्रोटेक्टिव फंक्शन करता है। और जो dura mater है, ओके, dura mater ये यहाँ पे देखो इस प्रकार, इस प्रकार क्या रहती है, कवरिंग रहते हैं। तो ये आउटर मोस्ट जो है ये dura mater है, dura mater ये क्या रहते हैं, थिक रहते हैं, ये थिक रहता है। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे कोई इंजुरी जब होती है, मीन्स जब फिजिकल इंजुरी, इंजुरी हो, हो, होती है तो ये क्या होता है, यहाँ पे प्रोटेक्टिव फंक्शनिंग करता है। ओके, और ये क्या है, क्रैनियम ही, यहाँ पे क्या रहता है, इसके ऊपर क्या रहता है, इसके ऊपर ये जो ब्लू कलर में दिखा रहा हूँ मैं, ये क्या रहता है, क्रैनियम रहता है, क्रैनियम। ओके, ये क्रैनियम रहता है। उसके बाद उसके बीच में क्या रहता है, dura mater प्रेजेंट रहता है। और जो arachnoid mater है ये क्या रहता है, थिन। arachnoid mater कैसे रहता है, थिन वैस्कुलर टिश्यू से रहता है। ओके, थिन वैस्कुलर टिश्यू से बना हुआ रहता है। और ये क्या करता है, न्यूट्रिटिव फंक्शन करता है, न्यूट्रिटिव। ओके, ये क्या करता है, जो brain है, brain के जो सेल्स है, टिश्यूज होते हैं, उसको ये क्या करता है, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। उसको गैसियस एक्सचेंज के लिए, न्यूट्रि-, न्यूट्रिशन एक्सचेंज के लिए यहाँ पे क्या करता है, ये हेल्प करता है। तो ये मेनली क्या करता है, न्यूट्रिटिव इन फंक्शंस होता है। तो इसके अंदर का जो है इसको हम कहते हैं arachnoid mater, arachnoid mater. और ये जो लास्ट वाला रीजन जो दिख रहा है आपको, उसको हम कहते हैं pia mater. ये जो कवरिंग दिख रहा है ये क्या है, pia mater. और ये pia mater जो है ये thin vascular, highly vascular, highly वैस्कुलर टिश्यू से तैयार होता है और ये मेनली न्यूट्रिटिव function करता है, न्यूट्रिटिव function करता है और न्यूट्रिशन जो brain का सेल्स होता है उसको ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। और ये कहाँ पे, ये जो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे इस प्रकार, इस प्रकार हमारा brain रहेगा। तो ये brain के नज़दीक होता है। ओके, तो ये हाईली वैस्कुलर होने के वजह से यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे गैसेस और ऑक्सीजन का चेंज, चेंजेस, उसके बाद न्यूट्रिशन का चेंजेस, न्यूट्रिशन, उसके बाद ये वेस्ट मटेरियल जो होता है, वेस्ट मटेरियल का भी यहाँ पे चेंजेस होता है। तो ये pia mater का जो रीज़न है और वो क्या करता है, न्यूट्रिटिव इन फंक्शंस और वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर भेजने के लिए हेल्प करता है। ओके, तो यहाँ पे देखो, ये जो dura mater और arachnoid mater में जो ये आपको स्पेस दिख रही है, उस स्पेस को हम कहते हैं subdural स्पेस। क्या कहते हैं हम उसको, subdural स्पेस। तो ये जो subdural स्पेस है ये किससे फिल्ड होती है और इसमें कौन किस प्रकार का फ्लूइड रहता है, इसमें subdural fluid और को हम कहते हैं सीरस फ्लूइड, सीरस फ्लूइड, इसको हम क्या कहते हैं, सीरस फ्लूइड कहते हैं। उसके बाद जो arachnoid mater और pia mater है इसके बीच में ये जो स्पेस रहता है उसको हम कहते हैं sub arachnoid space, sub arachnoid space. और इस स्पेस में क्या रहता है, मेनली इस स्पेस में cerebrospinal fluid रहता है और सी एफ यू रहता है, सी एन एफ रहता है। Okay, mainly cerebrospinal fluid, cerebrospinal fluid C S F. Okay, तो ये सी एस सी एफ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। ओके, ये सी एस सी एफ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो ये सी एस एफ क्या रहता है, अल्कलाइन पीएच रहता है उसका। ये जो फ्लूइड है उसका क्या रहता है, सी एस एफ का, सी एस एफ का अल्कलाइन पीएच रहता है। उसके बाद ये सी एस एफ किससे तैयार होता है, produce from, produce from cerebro choroid plexus. Okay, ये, ये क्या होता है? Produce from choroid plexus and ependymal cells. ये एपिडाइमल सेल्स और choroid plexus से ये क्या होता है? सिक्रेट होता है। ये क्या होता है? Secreted by, okay, secreted by choroid plexus और एपिडाइमल सेल्स। ओके, अडल्ट में इसका इन अडल्ट, इन अडल्ट लगभग 120 एम एल तक ये क्या रहता है? सी एस एफ। क्या रहता है? अडल्ट में 120 एम एल सी एस एफ रहता है। ये क्या करता है? ये मेनली क्या करता है? ये हेल्प करता है किसके लिए? Brain प्रोटेक्शन के लिए, प्रोटेक्शन, ओके, और फिजिकल इंजुरी, ओके। तो यहाँ पे ये जो meninges है, ओके, ये जो meninges है इसको जब इन्फेक्शन होता है, इसको जब इन्फेक्शन होता है उसको हम क्या कहते हैं? मेनिंजाइटिस। क्या कहते हैं हम उसको? यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, मेनिंजाइटिस। मीन्स यहाँ पे मेनिंजाइटिस मीन्स क्या? ये जो dura mater, arachnoid mater, pia mater है जो, ये जो इसको meninges कहते हैं, meninges को स्वेलिंग होना मीन्स मेनिंजाइटिस होना। ओके, meninges को स्वेलिंग होना मीन्स मेनिंजाइटिस होना। तो मेनिंजे, meninges जो होते हैं वहाँ पे इन्फेक्शन जो होता है इस, इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। तब हम कहते हैं जहाँ पे मेनिंजाइटिस होता है तब हम कहते हैं brain में टेम्परेचर गया। ओके, brain में टेम्परेचर गया, इसको हम, इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं? Brain में टेम्परेचर गया मीन्स क्या? Brain का टेम्परेचर इंक्रीज होता है। क्यों इंक्रीज होता है? मेनिंजाइटिस, उसका स्वेलिंग होता है, वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। ओके, तो यहाँ पे इन्फेक्शन होने के बाद यहाँ पे बहुत क्रिटिकल सिचुएशन आती है पेशेंट को। ओके, तो मेनिंजाइटिस इस प्रकार होता है। यहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन मेनली होता है। ओके, तो ये फिजिकली इंजुरी से बचाता है। उसके बाद वो हमारा बैलेंस है, ओके, जो क्रैनियम का बैलेंस है, वो क्रैनियम का फ्लूइड जो है वहाँ पे फील्ड होता है। ये क्रैनियम है और क्रैनियम को वो उस प्रकार इंजुरी से बचाता भी है। उसके बाद वो फील्ड होता है। ओके, तो, तो ये क्रैनियम का जो प्रेशर है, ओके, यहाँ पे जो क्रैनियम का प्रेशर होता है वो प्रेशर क्या करता है? मेंटेन करता है। उसके बाद जो ब्लड होता है हमारा, ब्लड से न्यूट्रिएंट आता है, ऑक्सीजन आता है, वेस्ट प्रोडक्ट को ये क्या करता है, जो हमारा cerebrospinal fluid जो है ये एक्सचेंज करता है, बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और ये जो cerebrospinal fluid जो है वो और एक हेल्प करता है डेसिकेशन के लिए, brain को प्रोटेक्ट करता है, brain का डेसिकेशन रोकने के लिए, प्रोटेक्ट फ्रॉम डेसिकेशन। तो ये इस प्रकार क्या होता है, cerebrospinal fluid का रोल मोस्ट इम्पोर्टेंट रोल होता है। और ये जो कवरिंग होता है, ये कवरिंग, ये प्रोटेक्टिव लेयर्स होते हैं। तो इस प्रकार क्या होता है, आपका जो प्रोटेक्टिव कवरिंग हो वो स्ट्रक्चरल, आउटर स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चर जो है इसमें होता है। तो आपको इसके आगे के जो वीडियोज़ है वो हमें ब्रेन्स के ऊपर देखने वाले हैं। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.